गुद्माँंभी इस वेल्कम वेक्टो आवर अउलाइन क्लासेज सामने अपने लास्ट क्लास में कंडेंशेशन कंडेंशेशन जुब पर उसको हमने लियुद ने के साउट कर लियुद आपने इस वाउट्ट रॉट्र साइक्लिदी अग्धर दा तर्फिर टाइट एन और लेक से उसके अंदर बीकार पा्वाटार से उसके अंदर वाटबर करता है anterior sino करता है आपने हीट वज् estamos करता है अंदर चेंज इंटु वाटरवेपर हंई और वह रातों कि वज्यों बदल पाते हैं वच्छो उसके पर में चींज हो जाते हैं कि दीज वटरवेपर राइस अप इन टूड़ा एत्मास्फियर और वह जो जो ब्रवेपर है वह चला जाता है ओपर चला जाता है atmosphere के अंदर where it is conditions and change into the tiny droplets और वो किसके अंदर change हो जाते हैं छोटे-छोटे droplets में water के जो droplets होते हैं वो उसमें change हो जाते हैं इस water droplets join together to form clouds और वो water droplets जो है वो आपस में join हो होकर clouds बना लेते हैं ठीक है inside the clouds the tiny water droplets join the form bigger drops और जो चोटे-छोटे droplets से वो मिलकर कौन से drops बन जाते हैं bigger drops बन जाते हैं when this drops became heavy जब वो drops heavy हो जाते हैं they fall on the earth वो जमीन पर गिरना शुरू हो जाते हैं और उसे हम बोलते हैं rain जैसे कि आप डाइग्राम के अंदर भी देख सकते हैं जैसे oceans हैं तो oceans sun की वज़े से क्या हुआ बच्चो हीट हुआ और उसकी वज़े से वो जो है evaporation कर पाया और evaporation करने की वज़े से condensation process का यूज हो पाया condensation में हमने पढ़ा जैसे जो water vapors के drops होते हैं वह छोटे छोटे drops मिलकर clouds बनाते हैं और clouds के अंदर बड़े-बड़े droplets होते हैं और उसके बाद जब वह हैवियर हो जाते हैं तो वह आप देख रहे है diagram में कि वह image के अंदर आपको दिख रहा है कि वह rain के थ्रू कहां आ जाते हैं जमीन पर आ जाते हैं फिर वह जमीन से वापसी पॉंट्स वगरा में लेक्ष वगरा में इन सब में चले जाते हैं ओके करें अगें उन पर सन हीट परता है और यह प्रोसेश जो हैं चलता रहता है यह यह नगते हैं अगरती शायकल के वह जाल यह फीव्यांग क्या होता है water many contain substance like sand dirt and germs जैसे कि जो water होते हैं इनके अंदर बहुत सारे substance mix होते हैं जैसे sand हो गया dirt हो गया germs हो गए यह सारी चीज़ें इनके अंदर mix होती है जैसे कि हम oceans water ले ले sea water ले ले pond water ले इन सब में यह वो क्या होते हैं इंप्यूर water होते हैं तो उन्हें हमें pure करने के लिए purification के नेड़ होती है विच मेक दब water unfit for you और जो हम impure water पीते हैं वह क्या होता है वह unfit हमारे लिए fit नहीं होता है that's why that type of water is called unfit for us drinking impure water cause disease जब हम impure water पीएंगे तो क्या होगा बच्चों हमें कई सारे disease होने का डर होता है so water should be purified before the use जब भी हम water use करते हैं तो उससे पहले वह water क्या होना चाहिए वह purify होना चाहिए ओके चाहें drinking के लिए यूज करें चाहें cooking के लिए यूज करें let us learn about some method by which we can purify water अब हम बच्चों कुछ method के बारे में जानेंगे जिन methods का हम use करके water को purify कर सकते हैं पहला आता है boiling boiling process क्या होता है इस process में हम water को boil करके अपने घर में हमारे घर में जो gas वगरह होती है उसके उपर हम water को boil करके उसको हम impurities को मार सकते हैं okay and next आता है sedimentation and dissentation sedimentation and dissentation बच्चों यह सारे process में नहीं हो पाता है इसके अंदर क्या होता है जिस water के अंदर ऐसे जैसे कि sand हो गए कुछ जो hard particles होते हैं strong particles होते हैं उस process को हम sedimentation and dissentation process का use करके जैसे कि आप diagram में देख पा रहें जो हमारा first image है इस image में आप देख पा रहें इसके अंदर नीचे sand है mix है इसके अंदर water के अंदर ओके उसको हम क्या करेंगे थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे तो वह water के अंदर सेंड होगा यह मिट्टी होगी वो क्या हो जाएगी नीचे सेटल डाउन हो जाएगी बैठने के बाद हम क्या करेंगे जैसे कि आप दूसरे मेज में देख पा रहें dissentation में वह जो पहला जो process है उस process को हम मोलते हैं sedimentation sedimentation का मतलब होता है जो water के अंदर impurities है वो सेटल डाउन हो जाए डाउन में that is called sedimentation and dissentation में क्या होता है कि उस impurities से जो pure water है उसको अलग करना that is called dissentation ओके तो हम क्या करेंगे बिल्कूल उसे हिलाए बिना हिलाए water जो से उसको अलग कर लेंगे separate कर लेंगे यह जब ही हो पाएगा जब क्या होगा बचो कि को सब्स्टांस ऐसा हो जो हाड़ेस्ट हो water के अंदर सेटल डाउन हो जाए सेटल डाउन का मतलब होता है नीचे बैढ जाए अगला आता है फिल्टरेशन फिल्टरेशन प्रोसेस का हम नॉर्मली घर के अंदर भी यूज करते हैं water को सेपरेट कर सकते हैं अगला आता है क्लोरीनेशन का मतलब क्या होता है हम क्या करेंगे water के अंदर क्लोरीन की टैवलेट आती है वह एक केमिकल है उसको क्या करेंगे water के अंदर डाल देंगे तो वह क्या करेंगा उसके अंदर जो प्यूरिटीज होगी उसको वह खतम कर देगा देट इस कॉल्ड क्लोरीनेशन ना सी वाटर सॉरी से वाटर यह तो हमने वाटर जाना कैसे हम वाटर को प्यूरिफाई कर सकते हैं water cycle के बारे में हमने जाना ना अवर नेक्स टॉपिक सेवाटर जो वाटर है हम सब को पता है water jak is limited कौनसे वाटर लिमीट है जो हमारे useful waters है तो that's why हमें water को क्या करना चाहिए save करना चाहिए अच्छा save करने के कौन-कौन से method है water के यह है do not leave the tap open while the brushing जब आप morning में आप paste करते हैं तो उस time आपको tap जो है खुला नहीं छोड़ना चाहिए next आता turn of the tap properly so that no water drops जब हम tap को बंद करते हैं तो उसको हमें बिल्कुल perfectly प्रॉपर वे में बंद करना चाहिए जिससे कि उसके अंदर से water drops जो है ना आए okay use a water can be water plants जो हमने water use कर लिया है उस water को जो used water है उसको हम जैसे कि हम सबजी दोते हैं तो उन waters को हम plants में डालने के काम ला सकते हैं next आता है wash your car using water in a bucket जब हम क्या करते हैं अपनी car दोते हैं बाइक दोते हैं हमारे paints दोते हैं तो हमें उसमें bucket का use करना चाहिए okay pipe का use नहीं करना चाहिए जो host pipe है उसका use नहीं कर और host pipe का use करना चाहिए और जो open pipes होती है उनका use हमें नहीं करना चाहिए ठीक है this is the last topic of this chapter in our next class we will do the book exercise of this chapter thank you for watching this video